BJP के लोग, RSS के लोग देश को बाटने में लगे हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं, एक जात को दूसरी जात से भाशा को दूसरी भाशा से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, और उन्होंने देश का महौल बिगार दिया हैं। तो हमने सोचा था कि देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए महबत का एकता का भाईचारे का और इसलिए हमने ये यात्रा शुरू की जब यात्रा शुरू की थी केरल में टमिल नाडू में शुरू की हमारे जो प्रेस के मित्र हैं मित्र कह देता हूं मगर हमारी बात तो रखते नहीं है कभी प्रधान मंत्री का चहरा दिखाते हैं 24 घंटे बेरोजगारी की बात नहीं रखते मेंगाई की बात नहीं उठाते तो इन्होंने कहा कि देखिए ये यात्रा जो है ये टमिल नाडू में केरला में सफल हो जाएगी मगर जब ये करनाटक पहुँचेगी तो ये फैल होगी बीजेपी के सरकार है वहाँ पर रिस्पॉंस नहीं मिलेगा करनाटक में गए केरल से तमिल नाडू से बहुतर रिस्पॉंस फिरो नहीं कहा बीजेपी के लोगों ने भी कहा हाँ ठीक है करनाटक तो साउथ इंडिया है महराष्टरा में रिस्पॉंस ने महराष्टरे माए और जबर्दस रिस्पॉंस फिर कहा ठीक है महराष्टरा में हो गया हिंदी बेल्ट में तो नहीं होगा मध्यप्रदेश में महराष्टा से भी बहतर रिस्पॉंस फिर खा ठीक है हिंदी बेल्ट में रिस्पॉंस हो गया आगे नहीं होगा हरियाना में नहीं होगा हरियाना में उससे बहतर और अभी हुड़ा जी ने कहा कि पंजाब में हर्यारा से भी बहतर रिस्पंस होने वाला है और इसका कारण है कारण है कि ये जो बीजेपी के लोग नफरत फैला रहे हैं डर फैला रहे हैं हिंसा फैला रहे हैं ये इस देश का तरीका नहीं है इस देश का इतिहास नहीं है इसे देश की हिस्ट्री नहीं है ये देश भाईचारे का देश है एकता का देश है इज़त का देश है रिस्पेक्ट का देश है और इसलिए यात्रा सफल हो रही है